नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की ये वीडियो आरपीएफ के एग्जाम से संबंधित है। तो आरपीएफ के एग्जाम्स की जो भी जीके के क्वेश्चन जिस टाइप के आते हैं उसी टाइप की ये वीडियो है। तो दोस्तों इस वीडियो में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कि आरपीएफ के और डिफेंस के एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, और खास करके जो लोग आरपीएफ की तैयारी कर रहे हैं वो इस वीडियो को जरूर देखें और बार बार देखें। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये वीडियो केवल डिफेंस के एग्जाम्स जैसे army, air force, navy, RPF, CRPF, CISF, ITBP, SSB, BSF and other defence exam को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है। अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इस वीडियो में एक एक प्रश्न महत्वपूर्ण है और आपको यह वीडियो एंड तक देखना चाहिए। और एग्जाम में निश्चित सफलता प्राप्त करने हेतु हमारे YouTube channel Shiva online classes को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अभी तक, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है आज का क्वेश्चन नंबर वन, निम्नलिखित में से किसे land of the midnight sun कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसे, किस देश को land of the midnight sun कहा जाता है? तो ऑप्शन है आपके दोस्तों, option A Norway, option B Sweden, option C Denmark and दोस्तों आपका ऑप्शन डी है फ्रांस। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए नॉर्वे। जी हाँ दोस्तों, land of the midnight sun कहा जाता है नॉर्वे के लिए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम्स में बार बार पूछा जाता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर टू, किस संधि से प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था? तो दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध जो था वो दो हज़ार सॉरी उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ उन्नीस तक चला था, और तो जो उन्नीस सौ उन्नीस में वो समाप्त हुआ था, तो वो जो विश्व युद्ध था प्रथम विश्व युद्ध वो किस संधि से समाप्त हुआ था? तो ऑप्शंस हैं आपके ताशकंद संधि, बर्सेल संधि, तिलसिट संधि और बर्लिन संधि। तो दोस्तों आपको बताना है कि किस संधि से प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ था। क्वेश्चन नंबर टू का जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन बी वर्सेल्स संधि। तो दोस्तों प्रथम विश्व युद्ध जो था वो वर्सेल्स संधि से समाप्त हुआ था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर थ्री, बादल फटने से क्या अभिप्राय है? बादल फटने से क्या अभिप्राय है? ऑप्शन है आपके कृत्रिम वर्षा का निर्माण, ऑप्शन बी आसमान में बिखरे हुए बादलों की मौजूदगी, ऑप्शन सी मेघाछत्र मौसम में फसल के बीज बिखर बिखराना एंड ऑप्शन डी भयंकर तूफान के साथ असाधारण रूप से भारी बारिश होना। तो दोस्तों भार मैं आपको बता देना चाहता हूं कि बादल फटने से जो अभिप्राय है वो है ऑप्शन डी भयंकर तूफान के साथ असाधारण रूप से भारी बारिश होना ही बार, बादल फटने का अभिप्राय है, बादल फटना कहलाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, भारत के राष्ट्रपति कितने राज्यसभा सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं? भारत के राष्ट्रपति कितने राज्यसभा सदस्यों को मनोनीत कर सकते हैं? ऑप्शन है आपके चौदह, नौ, बारह और दो। तो दोस्तों भारत के राष्ट्रपति जो हैं वो बारह सदस्यों के लिए मनोनीत कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का यहाँ करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी बारह। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर फाइव, मध्यरात्रि के सूर्य की भूमि के नाम से जाना जाने वाला देश कौन सा है? मध्यरात्रि के सूर्य की भूमि के नाम से जाना जाने वाला देश कौन सा है? ऑप्शन है आपके Sweden, option B Norway, option C Germany and option D Finland. तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी नॉर्वे। तो ये क्वेश्चन रिपीट हो गया दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर फाइव सेम ही हो गया है। ये इंग्लिश में है, क्वेश्चन नंबर वन इंग्लिश में है और क्वेश्चन नंबर फाइव हिंदी में है। तो मध्यरात्रि के सूर्य के लिए जो भूमि जानी जाती है उसका नाम है दोस्तों नॉर्वे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपने हमारी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो इस वीडियो को शेयर भी करें। और अगर चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आपसे किसी भी इंपॉर्टेंट वीडियो की नोटिफिकेशन मिस ना हो। तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं और ये बिल्कुल फ्री है। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, डीएनए का पूर्ण रूप है। डीएनए का पूर्ण रूप है। तो दोस्तों डीएनए टेस्ट होता है तो इसका डीएनए की फुल फॉर्म क्या है? ऑप्शन हैं आपके सामने, option A di nucleic acid, option B deoxy nucleic acid, option C diribonucleic acid और ऑप्शन डी है दोस्तों आपका डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन डी, डीएनए का पूर्ण रूप होता है दोस्तों डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, इन भारतीय संगीत दिग्गजों में से सितार वादक कौन है? इन भारतीय संगीत दिग्गजों में से सितार वादक कौन है? ऑप्शन है आपके Bhimsen Joshi, option B Ravishankar, option C Amjad Ali Khan and दोस्तों आपका ऑप्शन डी है अल्लाह रखा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो करेक्ट आंसर है आपका वो है ऑप्शन बी रविशंकर। तो रविशंकर जो हैं दोस्तों वो सितार वादक हैं। तो क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा आज का, गणेश महोत्सव का प्रारंभ किसने किया था? गणेश महोत्सव जो कि दोस्तों मनाया जाता है तो गणेश महोत्सव का प्रारंभ किसने किया था? ऑप्शन से आपके महात्मा गांधी ने, लोकमान्य तिलक ने, पंडित नेहरू ने और इंदिरा गांधी ने। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एट का आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी लोकमान्य तिलक। जी हाँ दोस्तों, गणेश महोत्सव का जो उत्सव होता है उसके लिए लोकमान्य तिलक ने प्रारंभ किया था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा आज का क्वेश्चन नंबर नाइन, सिस्टमों पर एक से अधिक प्रक्रिया साथ साथ चलाने को क्या कहा जाता है? सिस्टमों पर एक से अधिक प्रक्रिया चलाने को साथ साथ क्या कहा जाता है? ऑप्शन हैं आपके option A multi processing, option B multi programming, option C real time and option D batch processing. तो दोस्तों सिस्टम पर एक सिस्टम पर एक से अधिक प्रोग्राम को एक साथ चलाने के लिए कहा जाता है मल्टी प्रोसेसिंग। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए मल्टी प्रोसेसिंग। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा आज का क्वेश्चन नंबर टेन, मृदा रहित कृषि को क्या कहते हैं? मृदा रहित कृषि को क्या कहते हैं? ऑप्शन है आपके अंतराल फसलन, ऑप्शन बी रेशम उत्पादन, ऑप्शन सी जल संवर्धन एंड ऑप्शन डी आर्द्रता संवर्धन। तो मृदा रहित कृषि को दोस्तों कहते हैं हम, ऑप्शन मैं आपको बता चुका हूं। तो मृदा रहित मृदा रहित कृषि को हम कहते हैं दोस्तों जल संवर्धन। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर है आपका ऑप्शन सी जल संवर्धन। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था। कैसी लगी ये वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और और अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे सबसे पहले और आप रहें एकदम अप टू डेट। तो दोस्तों मैं आपको एक बार फिर से बताना चाहता हूं कि अगर आप आरपीएफ की या फिर किसी भी डिफेंस एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, खास करके RPF RAILWAY PROTECTION FORCE की आप तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए एकदम से रामबाण साबित होने वाली है। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है और मैं इसी तरह से वीडियोस अपने चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों थैंक्स फॉर वॉचिंग। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। उम्मीद करता हूँ कि आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया होगा। तो कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।